हालो नमस्ते और आपके स्वाकते एक और रियल टॉक वीडियो में और यह होंगे पाँच क्विक साइन्स की यह डेफिनेटली आपके फॉल्स टून फ्लेम है आप बहुत महीने से या सालों से नू कॉंडाक सेपरेशन में रहे हैं और इस इंसान के वापस आने की कोई नाम और निशान नहीं है उसके शायद और गल्स ट्रेंट भी है और वो मुव ओन कर चुके है और वो शायद आपको कहे भी चुका है कि वो मुव ओन कर चुके है और आप जो है सोच रहे कि नहीं वो ये खै चुका है और वो ये mean नहीं कर रहा था deep down वो ये कहना चाहता था कि वो वापस आएगा एक नएक दिन ये इनसान जो है आपको confusion में रखके किया है which is our point number two ये इनसान जो है आपको confusion में रखके किया है और अब बहुत ज़्यादा confused रहा उपको पता भी नहीं है कि आखिरकार क्या चल रहा है future में क्या होने वाले है क्या है इनसान वो आपस आएंगे या नहीं but आप जो है वही situation में stuck up है क्योंकि आपके पास literally कोई option नहीं है and you're like why me, why me because you just do not know how to move on point number three आपके अंदर ये thought है कि प्यार जो है वो बहुत suffer करके मिलता है आप अगर बहुत ज़्यादा सफर करोगे बहुत ज़्यादा तरपूगे किसी के लिए किसी के लिए तना ज़्यादा weight करोगे जो लोग सोचेंगे आपके ex के friends specially सोचेंगे कि आप महान है और सब सोचेंगे कि आप महान है आपके ex सोचेंगे कि आप इतना ज़्यादा महान है और देखेंगे कि आपके प्यार कितना ज़्यादा प्यार है और आपके प्यार के प्यारिटी देखती वे आपके purity के हैसास महसूस करते वे आपके ex जो है आपको समझेंगे और वो importance देंगे कि you're so important to them Point No. 4 कि definitely इंसान आपके false to inflame है आपको लगता है कि इस इंसान के साथ to inflame के सारे signs matter करते है जो भी signs आप देखते हैं इंटरनेट में रना और चेदा जो भी phases है वो सारे इस चीजे इस इंसान के साथ match करते है और शायद इस इंसान के साथ आपके बोदे भी same month में है आपके parents के job भी same type के है आप लोग overall same situation में पर लेबरे है आप दोनो students भी same type के है this is again a sign of false to inflame and finally Point No. 5 कि definitely ये इंसान आपके false to inflame है आप जितना भी नरोग करते हो जितना भी प्यार को चूज करते हो जितना भी खुद को चूज करते हो ये इंसान जो है उतना ही आपको चूज नहीं करता है टॉक्सिसिटी को चूज करता है और आप जितना भगवान की करीब जाते है ये इंसान जो है और भी जादा आपको लगता है कि दिस्टेंट होते जा रहे हैं आप जब भी energetically tap and करते हैं आपको लगता है कि इंसान तयार नहीं है ये इंसान की ये resistance है वो इंसान की वो resistance है आपको literally लगता है कि उनके जो thought patterns है उनके जो expect है उनके जो perspective है वो पलकुल आपके opposite है और आपके साथ alignment में नहीं है और वो चीज को आपको alignment में अंदर के तरफ लाना है और इसलिए आप अंदर एक यूद में है वो polarity को align करने के लिए आपके अंदर literally एक यूद चल रहे है क्योंकि वो यूद से बहार आते वे पूरे तरिके से आपको एक आपको लगता है कि breakthrough मिलने वाले है shift मिलने वाले और वो आने वाले और दुनिया आपके लिए बदलने वाले है क्योंकि उनको पाना ही आपके सिंदेगी के मकसत है so if you resonate to these signs then definitely this person is your false twin flame I know you feel very pissed at me because when I used to hear these signs and I was not ready and I used to be like nah this is true twin flame sign only this person does not know but I told you all of these things from my personal experiences and trust me these are the signs of false twin flame the faster you get it the faster your twin flame enters the faster the blistering pain in your heart leaves that's I guess most important that वो छुपते वे दंत को निकलने के जो आराम है वो आराम सबसे हसीन है thank you I love and light to you namaste okay